इस वीडियो में हम जानकारी देने बाले हैं एक स्पोर्ट जेनलिस्ट कैसे बने इसे सम्मधित महत्पुर जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा देखें तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों समय के साथ साथ Sport News का कबरिच महत बढ़ गया है। देश और दुनिया में Sport Evens चलते ही रहते हैं। एक Sport Reporter या Sport Generalist के रूप में आपको Sport Games, Events, Binary और पृतियोगदाओं के बारे में report करना होता है। स्पोर्ट से जुड़े इवेंड और इसे सम्मंदित हो रहे कारिकरम की जानकारी आडियन्स के वल मैदान पर होने वाले गटनाओं के बारे में जानने के लिए उतसुक है बलकि परदे के पीछे खिलाडियों के निजी जीवन के बारे में भी जानना चाहते हैं और खास बात में यान की आकड़ों इसे समांदित पढ़ने भी इंट्रेस्ट रखते हैं इसी के जलता स्पोर्ट जनलिस्ट की बढ़ती पापॉलर्टी के कारड़ खेले पत्रिकारता से जुड़े न्यू चैनल बेफसाइड दिन पर दिन बढ़ते जा रहा हैं ऐसे में अगर आप भी स इस स्पोर्ट में जनलिस्ट बनना चाहते हैं तो आपको उस खेल के बारे में अच्छी तरह से जानकारी होने चाहिए जैसे कि क्रिकेट होकी या बड़े स्पोर्ट इवेंड के लावा कई प्रिकार हो सकते हैं आज के समय की खास बात ते है कि आज का दौर डिजिटल मीड और इसके साथी जाहिर सी बात है कि खेल में इवेंड को कबर करने के लिए हवाई यात्रा और विदेश जाने का भरपूर मौका मिलता है तो चलिए आप बात करते हैं स्पोर्ट जलिस्ट का क्या काम होता है दोस्तों स्पोर्ट जलिस्ट एक जलिजम का हिस्सा है जिसमें आपको बर्क करना होता है इस ogionalist कैसे बने यह जाने से पहले आपको बताते है及 सपोड़ जनलिस्ट मोक काम जिम्मदारियां और कहां काम कर रहें के मोके मिलते हैं एक स्पोर्ट जनलिस्ट को इसपोर्ट इबेंट टीमों organization आग की coverage करनी पड़ती है जिसमें स्पोर्ट जेनलिस्ट को खासतार पर बड़ी सक्षित का इंट्रिव्यू, पोड़कास्ट, आर्टिकल लिखना आधी जैसे काम हो सकते हैं इसके साथी, आफिस बर्क में, डेक्स जॉब के रूप में, खोस टापिक पर अनलाइस करना, आकड़ो को एकठा करना, कॉलम लिखना, ऑनलान वेपसाइट के लिए कंटेंट राइटिंग, मैच की कबरिज करना, स्पोर्ट नीज की एडिटिंग, स्कोर की खबर को पड़ती है, दोस्तों स्पोर्ट और इंटर्टेंमेंट इंड़ेश्टि में काम कर रहे हैं, फ्रोपेसेनेल पर बड़ी जिम्मेदारी होती है, तो चलिए आपको बताते हैं, इस्पोर्ट जनलिष्ट बनने के बाद, कंड़िडेट को कई जगें काम करने का अफिर मिलते स्पोर्ट जनलिस्ट का बड़ी टीम के साथ काम करना होता जिसमें न्यूज एडिटर्स, मर्केटिंग ऑफिसर, एडवेटाजिंग एजंसियां, ग्राफिक डिजानर के अलाबा वीडियो प्रोडक्शन टीम के साथ काम करना होता है। मैगजीन, मीडिया हाउस, न्यूज एजंसी, रेडियो इस्टेशन, टेलिविजन कंपनियों से लेकर ओनलाइन मीडिया और प्रिंट मीडिया में काम कर सकते हैं। पर ऐसे कंडिडेट के लिए धेरो आपसन उपलग्द है। तो चलिए आपको बताते हैं हाउ टू बीकम है स्पोर्ट जनलिस्ट। जनलिजम एक ऐसा करियर फिल है जिसमें आपकी अच्छी जानकारी होनी चाहिए। कंडिडेट अपने करियर की सुरुआस इंटरंसिप से कर सकते हैं जिससे आपकी अच्छी स्किल सेट आ जाए। ऐसे में स्पोर्ट जनलिस्ट बनने के लिए डिपलोमा कोर्स, डिगरी कोर्स, मास्टर कोर्स और पेस्डी तक भी कर सकते हैं। स्पोर्ट जनलिस्ट बनने के लिए मास कम्म्यूकेशन या जलेजम में डिगरी या डिपलोमा कोर्स कर सकते हैं। और इसके साथी स्पोर्ट जनलिस्ट बनने के लिए अलग से कोई कोर्स नहीं संचालित किया जाता है। यानि कि सिर्फ जनलिजम का कोर्स करके इस फिल्ड में जा सकते हैं। ऐसे कंडिटेट जो इस फिल्ड में जाना चाहते हैं तो अपने बीट के अनुसार खेलों के प्रती जानकारी के बढ़ा कर स्पोर्ट जनलिस्ट के रूप में दुनिया के सामने आ सकते हैं। तो चली है आपको बताते हैं इस फिल्ड में डिप्लोमा कोर्स डिगरी कोर्स और मास्टर के बारे में तो चली हाप बात करते हैं« जर्नलिजम एड मास्श कम्यूकेशन कार्श के बारे में। स्पोर्ट जलिष्ट बनने के लिए ऐसे कई graduation course है जिसमें एड़ीशन लेने के लिए सबसे पहले आपको बार्मी में 60% अंकों से पास करना होता है इसके बाद इसमें एड़ीशन प्राप्त कर सकते हैं आला कि कुछ भी सुबेद्याल है इसे कम मार्क्त में भी एड़ीशन प्राप्त करते हैं यानि कि टाप कालेज में आपको एड़ीशन लेना है तो आपके पास अच्छे अंक आने चाहिए इन कोर्सों की बात करने तो बैचलर इन ब्रोडकास्ट बैचलर इन ब्रोडकास्ट जनलिजम बैचलर इन प्रेंट मीडिया तो चलिए अब बात करते हैं पोस्ट ग्रेजिट कोर्स के बारे में अगर आप जनलिजम से सम्मंदित पोस्ट ग्रेजिशन कोर्स करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ग् वासको कॉम्निकेशन , मास्टर इन्ट मीडिया , मास्टर इन जनलिजम , पतिरकारता कोर्स के एड़िविशन प्रक्रीया के भारे में देश में ऐसे कई प्राइबेट और सरकारी कालेज भी सुबह द्याले हैं जेलेजम से जुड़े डिप्लोमा कोर्स, डिगरी कोर्स, मास्टर और पीस्टी कोर्स संचालित करते हैं इन टाप कालेजों में एडिवीशन के लिए इंटेंस एकजाम देना पड़ता है तब ज इंटेंस एकजाम देना पड़ेगा इसके साथ ही जो रेंग आएगा उसके आधार पर एडिवीशन लिया जाएगा दोस्तों अब बात करते हैं कहां मिलेंगे आपको काम करने के मौके पत्तिरकारिता का कोर्स करने के बाद नौकरी की सुरुआत आप किसी अच्छे न्यू जानकारी को बढ़ा हैं और आकड़ों को सटीक्ता से प्रस्तुत करें सभी फिरकार के सभी जानकारी होने के बाद आप आसानी से स्पोर्ट चैनल बड़े-बड़े मीडिया हाउसेस नीज चैनल ओनलन वेबसाइड रेडियो इस्टेशन नीज पेपर और से जुड़े कई औरगनाज़ेशन में आपके लिए मौके हो सकते हैं तो जलिए आप बात करते हैं जेनलिजम कोर्स कहां से करें यानि कि कालेज और इनुवस्टी के बारे में Indian Institute of Mass Communication, Indian Institute of Journalism and New Media बंगलूर, इसके लाबा और भी प्राइबेट कालेज, सरकारी कालेज और इनिवस्टी हैं जिसमें आप इस सम्माझित कोर्स कर सकते हैं तो चलिए आपको बताते हैं स्पोर्ट जनलिस्ट के रूप में आपको कितनी तक की सेलरी मिलती है स्पोर्ट जनलिस्ट के रूप में सालाना 2-3 लाग का सालाना पैकच मिल सकता है या फिर इससे जादा भी मिल सकता है अलग कि जानकारे के लिए आपको बताएं कि इसमें जाब प्रुफाइल और काम करने के लिए आपको सिब्धाओं के सासत अलग अलग आपकी सेलरी हो सकती है और experience होने पर आपकी सेलरी और सिब्धाओं में भी बड़ोतरी होती रहती है इसके साथी tv पर स्पोर्ड से संबंधित प्रोग्राम करने बारे स्पोर्टशेजर्ट की बड़ी सेली package मिलता है यानि कि जो की टिवी anchor होते हैं दोस्तों उम्मीद करते हैं स्पोर्टशे candles कैसे बने इसे संबंधित अज बप्रया ह chapel of श्रशाराश में अज जैसील